Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सकें। सो, आज की कहानी जो मुझे है सुनानी, आप सुनेंगे अपनी शिप्रा मैम की जबानी, and it's all about your very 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 essential gland which is the mammary gland और द breast. हम लोग पढ़ने वाले हैं फीमेल की मेमरी ग्लैंड या ब्रेस्ट के बारे में। समझ में आई बात? ब्रेस्ट जो है वो मेमेलियन कैरेक्टर होता है, इसीलिए इसे हम मेमरी ग्लैंड भी कहते हैं। फीमेल में ये एक्टिव होता है और मिल्क, मिल्क का सिक्रीशन करता है। ये एक एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है। बच्चे को फीड कराने, बच्चे को दूध पिलाने के लिए इस ग्लैंड का इस्तेमाल फीमेल में किया जाता है। मेल्स में ये एक्टिव नहीं होती है, इसमें मेल्स में ये रूडिमेंट्री होती है। अनटिल हम कोई कंडीशन ऐसी बात कर रहे हैं कि फीमेल को मेल को गायनेकोमेस्टिया हो गया तो उसके ब्रेस्ट डेवलप हो गए, वो बात अलग है, पर नॉर्मली मेल्स में ब्रेस्ट डेवलप नहीं होते हैं। ठीक है, सो अगर आप ये स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा होगा आपको, तो यहाँ ये बहुत, it is a structure of breast. आइए देखते हैं इसका स्ट्रक्चर क्या है। चलिए, मैमल्स जो होता है, मैमल्स में मेमरी ग्लैंड एक फंक्शनल उसका कैरेक्टर होता है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। Functional mammary gland is a characteristics of all female mammals. However, they also found functional in male echidna. ये आपको पता होना चाहिए कि मैमल्स में भी किन में मेल्स में एक्टिव रहता है, तो इसके एग्जाम्पल आपको पता होना चाहिए। टैकीग्लॉसस कहते हैं इकिडना को, स्पाइनी एंटीटर, ये प्रोटोथीरियन मैमल होते हैं, मतलब एग लेइंग मैमल्स। डन हो गई इतनी बात। सो इकिडना हो गया, इनमें जो होते हैं एग लेइंग मैमल्स होते हैं ये, और इनमें आपके मेल्स में भी जो ब्रेस्ट होते हैं वो पाए जाते हैं। ये एक प्रकार की एपोक्राइन स्वेट ग्लैंड होती है, ठीक है, it is a modified sweat gland, ठीक है। चलो शुरू करते हैं कहानी। ये एक आ, हमारे पास एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पर आपको कुछ गिचर पिचर लग रहा होगा तो घबराने की जरूरत नहीं, मैं एक डायग्राम बनाऊंगी, मैं सोच रही हूँ। हाँ, तो ये डेवलप होती है ब्रेस्ट जो है, ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स है बच्चों, ठीक है ना। सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है फीमेल का। फीमेल में जब प्यूबर्टी आती है तो एक हार्मोन निकलता है, and this hormone is called as what, this hormone is called as that oestrogen, ठीक है। ईस्ट्रोजन के प्रेजेंस में ये कहानी होती है, ठीक है। चलो बच्चों, अब मैं आपको थोड़ा सा डायग्राम पढ़ाना सिखाती हूँ। किसी फीमेल के अगर हम लोग ब्रेस्ट है, अगर ऐसा कट कर दिया जाए, क्रॉस सेक्शन देखते हैं हम लोग, आइए देखते हैं कहानी क्रॉस सेक्शन की। क्रॉस सेक्शन ऑफ ब्रेस्ट बना रही हूं मैं, ध्यान से देखना, I am trying सो, ठीक है। So I am making the diagram of, though it is the, though it is a very bad diagram. चलो देखो ध्यान से, मैं डायग्राम बनाने वाली हूँ ब्रेस्ट का, क्रॉस सेक्शन बना रही हूँ, ध्यान से समझना। देखो अगर मैं पहले तो मैं यहाँ दिखाती हूँ आपको, देखो किसी फीमेल के ब्रेस्ट का स्ट्रक्चर अगर आप देखो, ठीक है, तो आपको क्या दिखाई देता है, सबसे पहले उसकी बात करते हैं, ठीक है। अगर हम किसी मैडम, अगर हम किसी फीमेल का स्ट्रक्चर देखें ब्रेस्ट का, तो हमें ऐसा ब्लैक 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 नहीं बनाते, ब्राउन कलर का एरिया बना देते हैं, तो हमें कुछ ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर यहाँ पर इनके सेंटर पर दिखाई देता है, इट इज लाइक दैट, ठीक है। और उसके बाद इसी सेंटर के ऊपर हमें दिखाई देता है निप्पल, ठीक है, क्या दिखाई देता है हमें, निप्पल, डन। ये जो ब्रेस्ट आपको दिखाई दे रहा है, ध्यान से समझना बच्चों, ब्रेस्ट ऐसे होता है फीमेल का, फीमेल का ये वाला जो ब्रेस्ट होता है, ये वाला जो पार्ट होता है जो ब्लैक ब्राउनिश ब्लैकिश होता है, इसे हम कहते हैं एरिओला, ठीक है, क्या कहते हैं बच्चों, एरिओला, टिंग टिंग टिंग, एरिओला, समझ आ गई बात, एरिओला कहा जाता है। ये हो गया इसका निप्पल, ठीक है, निप्पल, ठीक है। अब इस एरियोला में पाई जाती हैं बच्चों मॉडिफाइड सीबेशियस ग्लैंड। क्या पाई जाती है, ये सीबेशियस ग्लैंड लिख देती हूं मैं, ठीक है। एरियोला में पाई जाती हैं सीबेशियस ग्लैंड, ठीक है। सीबेशियस ग्लैंड क्या निकालती हैं बोलो, एरियोलर समझ गए, जो ब्रेस्ट होते हैं उनका जो ब्लैकिश एरिया होता है सेंटर का, उसे हम एरियोला कहते हैं, ठीक है। सीबेशियस ग्लैंड क्या निकालती हैं, ऑयल निकालती हैं। मैम ये क्यों निकालती हैं हमको बताइए। जब, जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, तो उसके निप्पल क्रैक ना हो, बच्चे को मिल्क सकल करने में दिक्कत ना हो, यहाँ पर इसका काम, इसका ध्यान ये एरियोला रखता है, ठीक है। तो ये जो ऑयल होता है prevent the, prevent the nipple, nipples from, from crack, समझ में आई बात। तो ये जो आपका ए, आपके एरियोला जो सेबेशियस ग्लैंड है, जो ऑयल निकाल रही है, जो तेल निकाल रही है, वो बेसिकली निप्पल्स को न्यूट्रिशन देने के लिए होता है, ठीक है। मतलब निप्पल क्रैक नहीं होनी तो बच्चे को तकलीफ हो सकती है। नाउ बच्चों यहाँ पर अगर आप देखो, यहाँ पर, यहाँ पर आपका, यहाँ पर होती है मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड्स। क्या होती हैं बच्चों, मॉडिफाइड, बहुत ही गंदा लिख दिया मैंने, यहाँ पर क्या पाई जाती हैं, मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड्स, ठीक है। इस जगह पर पाई जाती हैं स्वेट ग्लैंड्स, स्वेट ग्लैंड्स, ठीक है, डन। अब हम लोग पढ़ते हैं structure of the, structure of the breast. चलो ध्यान से देखो, कलर कर रही हूं मैं, ध्यान से देखते जाना है ना, क्योंकि आपको समझना है ये स्ट्रक्चर, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। इसके ऑर्डर भी आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं बच्चों, ठीक है। तो एरियोला समझ में आया आपको बात, ठीक है। उसमें क्या पाया जाता है, सेबेशियस ग्लैंड पाया जाता है, जो कि, अ, डेवलपिंग निप्पल को न्यूट्रिशन देता है। इवन होता क्या है, अच्छा आपको अभी मैं अच्छा पढ़ाती हूँ, अभी मैं पहले इसको कलर कर लूँ, आई लव कलरिंग, ठीक है, चिंग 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 चिंग, चलो डन हो गया इतनी बात, ठीक है। आइए थोड़ा सा इसको आउटलाइन भी दे देती हूँ।
ठीक है, चलो ध्यान से देखना मेरी बात क्या बोल रही हूं मैं। नाउ होता क्या है ब्रेस्ट में, ठीक है, ब्रेस्ट में करीब 15 से 20, ठीक है, ब्रेस्ट में करीब 15 से 20 ऐसे मेमोरी लोब्यूल्स पाए जाते हैं, ठीक है, मेमोरी लोब्यूल्स पाए जाते हैं, ठीक है, ऐसे मेमोरी लोब्यूल्स पाए जाते हैं। डन, लिख दें इसको। आप कैसे चैम्बर्स पाए जाते हैं, इन्हें हम कहते हैं मेमोरी, मेमोरी लोब्यूल, ठीक है, क्या कहा जाता है बच्चों? मेमोरी लोब्यूल। ये मेमोरी लोब्यूल कितने होते हैं प्यारे बच्चों? 15 से 20। डन हो गई बच्चों। अब आपको एक बात और पता होनी चाहिए जो कि मैं यहाँ पे बता रही हूँ। ब्रेस्ट का ये जो चारों तरफ एरिया भरा हुआ है, इसमें पता क्या भरा होता है? ये पूरा भरा हुआ है एडिपोज टिश्यू, ठीक है, ये पूरा क्या भरा हुआ है, मान लो ये है एडिपोज टिश्यू, ठीक है, ये क्या है भर, बच्चा है, भरा है बच्चों, ये है एडिपोज टिश्यू जो ब्रेस्ट को शेप देता है, ठीक है, क्या देता है बच्चों? ब्रेस्ट को शेप देने का काम करता है। अब आपके मन में ये सवाल होना चाहिए कि ब्रेस्ट जो है जब वो प्यूबर्टी नहीं होती है फीमेल की तो तब तो ब्रेस्ट छोटे-छोटे होते हैं, फिर बड़े कैसे हो गए? इनके डेवलपमेंट के लिए एक हार्मोन काम करता है जो ओवरी से निकलता है, वो है ईस्ट्रोजन। ईस्ट्रोजन हो गया, ठीक है, और ठीक है, ईस्ट्रोजन जो होता है ये बेसिकली आपके ब्रेस्ट के डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। ये बेसिकली ईस्ट्रोजन क्या करवा देता है? एडिपोजेनेसिस स्टार्ट करवा देता है। ईस्ट्रोजन का काम क्या है बच्चों? एडिपोजेनेसिस इंक्रीज करा देता है, जिससे ब्रेस्ट में फैट का डेवलप डिपोजिशन होने लगता है और ब्रेस्ट बड़े होने लगते हैं, ठीक है। सो ब्रेस्ट के अंदर we have lobes like structure. How many lobes like structure we have मेरे लल्ला? 15 से 20। आई बात समझ में? कितने होते हैं? 15 से 20। अब मुझे बताओ, तुम थोड़ा दिमाग लगाओ, अकल लगाओ अपनी, ठीक है, अकल जो घास चरने गई है उसको लगाओ जरा, कि बॉडी में कौन से टिश्यू सिक्रीटेड सिक्रीशन करते हैं? नर्वस टिश्यू, मस्कुलर टिश्यू, कौन से टिश्यू? ब्लड सिक्रीट करता है, बोन टिश्यू सिक्रीट करता है? नहीं, आपकी बॉडी में एपिथेलियल टिश्यू सिक्रीट करते हैं कोई चीज। तो यहां पर देखो, ध्यान से देखो, यहां पर क्या पाए जा रहे हैं? अ, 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 ठीक, ये देखो ऐसे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं एपिथेलियल सेल्स के, ठीक है, समझ में आई बात? तो इसे हम कहते हैं मेमोरी एल्वियोलाइज। क्या कहते हैं बच्चों इन्हें हम? इन्हें, इन्हें हम कहते हैं मेमोरी एल्वियोलाइज। और ये मेमोरी, मेमोरी एल्वियोलाइज किसके बने हुए हैं? ये मेमोरी एल्वियोलाइज बने हुए हैं एपिथेलियल सेल्स के, ठीक है, ये किसके बने हुए हैं? एपिथेलियल सेल्स के बने होते हैं। डन हो गई इतनी बात। क्या सीखा हम लोगों ने? हम लोगों ने ये सीखा कि जो मेमोरी ग्लैंड होती है उसमें करीब 15 से मेमोरी लोब्यूल्स पाए जाते हैं। इन मेमोरी लोब्यूल्स के अंदर आपकी एपिथेलियल सेल्स होती हैं। समझ में आई बात? इन मेमोरी लोब्यूल्स के अंदर आपकी एपिथेलियल सेल्स होती हैं और ये एपिथेलियल सेल्स जो होती हैं ये बेसिकली किसी चीज का सिक्रीशन करती हैं। मान लो कि इन एपिथेलियल सेल्स ने सेंटर सेंटर पर मिल्क का सिक्रीशन किया है। समझ में आई बात? ये जो ब्लैक ब्लैक भरा हुआ है यही क्या है आपका मिल्क है। तो आप देखो कि ये जो मेमोरी आपके एल्वियोलाइज हैं ये अपने ल्यूमेन में, ठीक है, ये अपने ल्यूमेन में, ल्यूमेन क्या होता है? ल्यूमेन होता है किसी भी चीज के सेंटर पार्ट या ओपनिंग। तो ये अपना सिक्रीशन, मिल्क का सिक्रीशन कहाँ दे रहे हैं? ल्यूमेन ऑफ एल्वियोलाई में। समझ में आ गई बात? अब ऐसे एक मेमोरी लोब्यूल में एक ही एल्वियोलाई नहीं होगा, ऐसे बहुत सारे एल्वियोलाइज इसमें पाए जाएंगे। डन, बहुत सारे एल्वियोलाइज इसमें पाए जाएंगे। समझ आ गई बात? डन हो गई, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं ना। अब क्या होगा, सबके ल्यूमेन में मिल्क बना हुआ है, सबके ल्यूमेन में ऐसे ऐसे पूरा मिल्क भरा हुआ है। अब होता क्या है कि हर जो आपका वो होता है ल्यूमेन होता है, उससे एक डक्ट पास हो रही है, इससे एक पास हुई, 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 ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, हर हर जो आपकी एल्वियोलाई है इससे एक पाइप पास होता है, इसे हम कहते हैं मेमोरी डक्ट। क्या कहते हैं, नहीं मेमोरी ट्यूब्यूल, सॉरी मेमोरी क्या कहते हैं, मेमोरी ट्यूब्यूल, ठीक है, क्या कहते हैं, मेमोरी ट्यूब्यूल। समझ आ गई बात? सीक्वेंस आपको अभी मैं पढ़ाने वाली हूँ, घबराइयो मत, डरो मत बिल्कुल भी। क्या समझा आपने? हमारे ब्रेस्ट में होते हैं 15 से 20 क्या मेमोरी लोब्यूल। मेमोरी लोब्यूल के अंदर पाए जाते हैं एपिथेलियल सेल्स के मेमोरी ट्यूब्यूल्स। मेमोरी ट्यूब्यूल्स के सेंटर पर, जिसे हम कहते हैं ल्यूमेन ऑफ ट्यूब्यूल, में मिल्क सिक्रीट होता है। हर ट्यूब्यूल से निकलती है एक छोटी डक्ट जिसे हम मेमोरी ट्यूब्यूल का नाम देते हैं। मेमोरी ट्यूब्यूल जब बाहर लेकर निकलती है मिल्क को तो सारी ट्यूब्यूल आपस में ज्वाइन हो जाती हैं और ये बनाती हैं डक्ट, ठीक है। बहुत सारी ट्यूब्यूल आपस में ज्वाइन हो जाएंगी और ये बनाएंगी मेमोरी डक्ट या लैक्टिफेरस डक्ट, ठीक है, मेमोरी, मेमोरी डक्ट। डन, आ गई बात समझ में। अब ये जो डक्ट है ये एक सॉलिड एरिया में खुलेंगे जिसे हम कहते हैं एम्पुला। क्या कहते हैं बच्चों? एम्पुला। और फिर जो है मिल्क इसी एम्पुला में स्टोर होकर यहां से बाहर हो जाएगा और बाहर निकलेगा, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं? एम्पुला। क्या कहते हैं हम लोग? एम्प्यूला, ठीक है। तो मिल्क बना कहाँ? लोब्यूल में, ठीक है। लोब्यूल के कौन से एरिया में बना बच्चों? ट्यूब्यूल के ल्यूमेन में, ठीक है, सॉरी एल्वियोलाई के ल्यूमेन में। एल्वियोलाई के ल्यूमेन से किसने निकाला आपका मिल्क? ट्यूब्यूल ने। ट्यूब्यूल से किसने निकाला? डक्ट ने। डक्ट से कहाँ गया? एम्पुला। एम्पुला से गया बाहर। अब इसको हम कैसे याद करें, आओ देखते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले मिल्क कहाँ बना? एल्वियोलाई में, ठीक है। सबसे पहले मिल्क कहाँ बना? एल्वियोलाई में, ठीक है। एल्वियोलाई के बाद कहाँ गया? एल्वियोलाई से कहाँ गया बोलो मुझे, बोलो सबसे पहले कहाँ गया है? सबसे पहले हमारा जो मिल्क था वो ल्यूमेन में बना, ल्यूमेन के बाद वो किसने गया? देखो आओ देखते क्या बोल रही हूं मैं। तो अब एक कहानी और देखो यहाँ के स्ट्रक्चर में, जैसे ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है स्वेट ग्लैंड, ठीक है, यहाँ पर होती हैं बहुत सारी स्वेट ग्लैंड और ये मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है, ठीक है। मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड का मतलब क्या होता है आपको पता है? एक चीज और ब्रेस्ट के बारे में मैं आपको बहुत अच्छे से बताना चाहती हूँ, वो क्या है, जो ब्रेस्ट होता है it is a modified sweat gland, मतलब कि स्किन में स्वेट ग्लैंड थी वो मॉडिफाइड हो गई और वो सिक्रीट करने लगी मिल्क, ठीक है, और इसीलिए हम इसको कहते हैं एपोक्राइन ग्लैंड, ठीक है। Breast को हम एक एपोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? Apocrine gland. Apocrine gland copy में लिख लीजिए क्या होता है। एपोक्राइन ग्लैंड वो ग्लैंड होती हैं जो स्किन से ही बनी होती हैं। समझ में आई बात? एपोक्राइन ग्लैंड वो ग्लैंड होती हैं जो स्किन से ही बनी होती हैं। ब्रेस्ट वो ग्लैंड है जो स्किन से ही बनी है। ये किस प्रकार की ग्लैंड है? स्वेट ग्लैंड है, मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है। तो स्वेट ग्लैंड स्वेट निकालती है, पर ये जो स्वेट ग्लैंड है ये मिल्क निकालती है, ठीक है। और ये लार्जेस्ट स्किन ग्लैंड है, लार्जेस्ट स्किन ग्लैंड, ये भी मैं डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखना चाहूंगी। लार्जेस्ट स्किन ग्लैंड है। एपोक्राइन ग्लैंड समझ में आए ना, जो स्किन से बनती है ग्लैंड उनको एपोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। पसीने निकालने वाली पहले एक ग्लैंड थी, मॉडिफाई हो गई तो मिल्क बनाने लगी, स्किन में पाई जाती है, स्किन का स्किन का ही मॉडिफिकेशन होता है, ठीक है। समय के साथ इसमें एडिपोज टिश्यू जमा होने लगता है, पीला पीला बनाया मैंने, जिससे ब्रेस्ट का साइज बड़ा होने लगता है। तो पहले आपको लोब्यूल में बहुत सारे होते हैं क्या आपके एल्वियोलाइज, एल्वियोलाइज के ल्यूमेन में बनता है मिल्क, मिल्क से जो है हर एल्वियोलाइज के निकलती हैं उनकी ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल को हम मेमोरी डक्ट भी कह सकते हैं, ट्यूब्यूल को हम मेमोरी डक्ट भी कह सकते हैं, ठीक है। और इन ट्यूब्यूल से फिर ज्वाइन होता है, ध्यान से समझना यहाँ पर हो क्या रहा है, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ट्यूब्यूल निकला और एक एम्पुला में सारा मिल्क भर दिया, और इस एम्पुला से निकलेंगी डक्ट, जिनका नाम क्या होता है, जिनका नाम होता है आपका लैक्टिफेरस डक्ट। लिखा है क्या कहीं पे? इनका नाम होता है लैक्टिफेरस डक्ट, लैक्टिफेरस डक्ट। फिर से देखो क्या क्या हुआ, नंबर वन से देखते हैं। नंबर वन, मिल्क बनना कहाँ से शुरू हुआ? मिल्क बनना शुरू हुआ ल्यूमेन ऑफ एल्वियोलाई में, एल्वियोलाई। फिर कहाँ पर आया मेमोरी डक्ट या मेमोरी ट्यूब्यूल में, फिर कहाँ पर आया एम्पुला में, एम्पुला के बाद कहाँ पर आया, बोलो बोलो बोलो, एम्पुला में कहाँ, एम्पुला के बाद आया लैक्टिफेरस डक्ट में, वो बाहर हो गया। सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए, तो एक बार हम लोग सीक्वेंस लिख लेते हैं तो थोड़ा हमारे दिल को चैन आए, ठीक है। एल्वियोलाइज के बाद आपका जो आ, मिल्क होता है वो कहाँ जाता है बोलिए? ये जाता है मेमोरी डक्ट में, ठीक है। मेमोरी डक्ट को हम और क्या कह सकते हैं, ट्यूब्यूल भी कह सकते हैं। उसके बाद आपका मिल्क कहाँ जाता है, ट्यूब्यूल के बाद कहाँ जाता है, ट्यूब्यूल के बाद जाता है ये आपके कहाँ पर, एम्पुला में, ठीक है। क्या कहाँ पे जाता है? एम्पुला में, और फिर एम्पुला से जाता है लैक्टिफेरस डक्ट में, लैक्टिफेरस डक्ट में, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना है, लैक्टिफेरस डक्ट में, और फिर जो है इजेक्ट होता है। अब इसको कैसे याद करें, कैसे याद करें, बहुत ही टेंशन है। तो इसको याद करने का एक तरीका लाई हूं मैं, ये सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है, NEET में ये सीक्वेंस आ सकता है मेरे लल्ला, NEET में आपसे पूछा जा सकता, जा सकता है कि मिल्क को सिक्रीट करने का सीक्वेंस क्या है, वहां पर नीम बनेगा तो मेरी नाक मत कटवा के आना तुम, समझ में आई बात? चलो देखो इधर आ जाओ, एल्वियोलाई को कैसे याद रखेंगे? आलू वालिया, आलू वालिया, ठीक है, आलू वालिया क्या थे? आलू वालिया क्या थे? आलू वालिया दस, आ, ऐसा लिखते हैं, आलू वालिया टब में, आलू वालिया टब में आम, आम लाते दिखे। वाह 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 वाह। आलू वालिया मतलब, आलू वालिया मतलब एल्वियोलाई, टब में मतलब मेमोरी ट्यूब्यूल, आम मतलब एम्पुला, और लाते दिखे मतलब लैक्टिफेरस डक्ट। ये याद रखो बच्चों, ये याद रखो आप, आलू वालिया टब में दस आम लाते दिखे, या आलू वालिया टब में आम लाते दिखे। आलू वालिया मतलब एल्वियोलाई, टब में मतलब आपका मेमोरी डक्ट या मेमोरी ट्यूब्यूल, फिर आम मतलब एम्पुला, लाते दिखे मतलब लैक्टिफेरस डक्ट। ये सीक्वेंस है, you have to learn this sequence, sequence it is very very important. ये आपके NEET एग्जामिनेशन में इंपॉर्टेंट है। ये सीक्वेंस आपको याद रखना है, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। समझ आया? ये स्ट्रक्चर समझ में आया आपको? क्या क्या सब पढ़ा हम लोगों ने? कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ में आई बात? ये एक लार्जेस्ट स्किन ग्लैंड होती है। mammary gland जो होती है, it is a modified sweat gland. पहले ये स्वेट ग्लैंड होती थी, बाद में ये मॉडिफाई हो गई, फंक्शन करने लगी, मिल्क सिक्रीट करने लगी, ठीक है। और ये पहले पसीना निकालती थी, बाद में मॉडिफाई होकर मिल्क निकालने लगी। ये एक एपोक्राइन ग्लैंड है। एपोक्राइन का मतलब होता है वो ग्लैंड जो स्किन से बनी हुई है, it is the largest apocrine gland. इसके जो अगर मैं स्ट्रक्चर देखूं तो ये काफी, अ, क्या कहते हैं, एडिपोज टिश्यू से भरा हुआ स्ट्रक्चर है। क्यों भरता है एडिपोज टिश्यू, वो भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ। उसके बाद सेंटर पे होते हैं निप्पल, निप्पल के चारों तरफ एक होता है काला या ब्राउनिश एरिया, वहां पर पाए जाते हैं बहुत सारे सेंसिटिव स्ट्रक्चर। यहाँ पे याद रखना, यहाँ पर बहुत सारे सेंसिटिव स्ट्रक्चर होते हैं, इसका काम अभी मैं समझाती हूँ। बहुत सारे सेंसिटिव स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर पाई जाती हैं बहुत सारी सिबेशियस ग्लैंड। और सिबेशियस ग्लैंड क्या निकालती हैं? सिबेशियस ग्लैंड ऑयल निकालती हैं, ताकि जो निप्पल्स हैं उनमें क्रैक्स ना आए और बच्चे को फीड अच्छे से करने मिले, ठीक है। नाउ अब आपके मन में ये सवाल होना चाहिए कि जो ब्रेस्ट होता है इसका साइज कैसे बढ़ता है। Breast is the secondary sexual characteristics of female, isn't it? Breast is the secondary sexual characteristics of female, ठीक है। तो ब्रेस्ट का जो साइज होता है बच्चों वो किसकी वजह से बढ़ता है? ब्रेस्ट का साइज बढ़ता है आपके ईस्ट्रोजन की वजह से।
ठीक है, किसकी वजह से बढ़ता है? ईस्ट्रोजन की वजह से, ठीक है। अब आपको मैं कुछ हार्मोनल रेगुलेशन बताती हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना है ना, ओके। अब मैं आपको कुछ हार्मोनल रेगुलेशन के बारे में पढ़ाना चाहती हूँ, ठीक है, देखो ध्यान से। उसके बाद हम खत्म करेंगे टॉपिक आपके एनसीईआरटी से पढ़कर और मेरे नोट्स पढ़कर, ठीक है। हार्मोनल रेगुलेशन देखो, ठीक, मैं आपको पहले तो आप ब्रेस्ट का साइज इंक्रीज होता है ईस्ट्रोजन से। ईस्ट्रोजन जो है ये सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स को जन्म देता है और ब्रेस्ट एक सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर ही कैरेक्टरिस्टिक ही है, ठीक है। कौन कौन से हार्मोनल रेगुलेशन पढ़ेंगे वो देख लीजिए। सबसे पहला हार्मोनल रेगुलेशन है बच्चों प्रोलैक्टिन की वजह से। किसकी वजह से है बच्चों? प्रोलैक्टिन की वजह से। और दूसरा है ऑक्सीटोसिन की वजह से। ध्यान से समझो, पहला किसकी वजह से है बच्चों मेरे? प्रोलैक्टिन की वजह से। और दूसरा किसकी वजह से है? ऑक्सीटोसिन की वजह से। ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, आओ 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 मेरे साथ आओ, ठीक है। ये कहां से निकलता है प्रोलैक्टिन? याद है इलेवेंथ क्लास में कुछ पढ़ा है? इलेवेंथ क्लास में कुछ नहीं पढ़ा है तो पढ़ो बेटा, क्योंकि अगर वो नहीं पढ़ोगे तो नहीं बनेगा, और नहीं बनेगा तो फिर मैं कितना भी माथा फोड़ लूं मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी। You should know the function of these two hormones. पढ़ाया है मैंने, पिट्यूटरी ग्लैंड का लेक्चर लगा के जाइए, इंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी देख लीजिए ना, एग्जाम तो आपको भी देना है NEET का, तो इलेवेंथ के सवाल तो आएंगे ही आपके। सो एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है ये वाला हार्मोन, कहां से निकलता है मेरे बच्चों? ये निकलता है एंटीरियर पिट्यूटरी से, ठीक है, एंटीरियर पिट्यूटरी से। और ये वाला हार्मोन निकलता है बच्चों पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। किससे निकलता है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। डन हो गई बात। अब एंटीरियर पिट्यूटरी और पोस्टीरियर पिट्यूटरी से ये जो दोनों हार्मोन है ये क्या करते हैं, चलिए देखते हैं क्या करते हैं। हाँ, ये लोग प्रोलैक्टिन का काम होता है मिल्क फॉर्मेशन का, ठीक है, प्रोलैक्टिन का काम होता है मिल्क फॉर्मेशन का, और ऑक्सीटोसिन का काम होता है मिल्क इजेक्शन का। किसका काम होता है? मिल्क इजेक्शन का। समझ आ गई बात, डन हो गई इतनी बात। उसके बाद जो ऑक्सीटोसिन होता है इसके दो और नाम होते हैं, इसको हम कहते हैं आपका कडल हार्मोन। क्या कहते हैं इसको हम? कडल हार्मोन कहते हैं, या इसी को हम लव हार्मोन भी कहते हैं। समझ में आई बात? कडल हार्मोन या लव हार्मोन भी कहते हैं। चलो ध्यान से सुनो मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं। जब फीमेल प्रेग्नेंट होती है, ठीक है, तो होता क्या है कि आपका जो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है वो प्रोलैक्टिन का सिक्रीशन शुरू कर देता है। प्रोलैक्टिन के सिक्रीशन से होता क्या है, जो एल्वियोलाई होते हैं वो मिल्क सिक्रीट कर करके कर करके स्टोर करते रहते हैं, करते रहते हैं। पर बच्चे का जैसे ही जन्म होता है वैसे ही आ, प्रोलैक्टिन तो निकलता ही है, पर साथ में पोस्टीरियर पिट्यूटरी ऑक्सीटोसिन का भी सिक्रीशन करने लगती है। ऑक्सीटोसिन की वजह से मिल्क का इजेक्शन होता है, मिल्क बाहर आता है। होता क्या है कि जब बच्चा निप्पल को पकड़ता है और सकल करने की कोशिश करता है तो जो एरियोला एयर हो, जो एरियोला पोर्शन होता है, ध्यान समझो, जो ये जो ब्लैकिश एरिया होता है, जो एरियोला पोर्शन होता है, यहाँ पर बहुत सारे सेंसिटिव स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, समझे। ऐसे मिल्क जैसे आपने समझा होगा, जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं छः महीने तक तो माँ का दूध छः महीने तक निकलता है। जो बच्चे दो साल तक पीते हैं उन माँ का दो साल तक दूध निकलता है। जितने जितने साल तक बच्चा पीता रहेगा उतने साल तक निकलता रहेगा। कभी सोचा कि ऐसा क्यों होता है? हैं? कभी सोचा? जो लोग, जो मदर बहुत फिगर कॉन्शियस रहती हैं और अपने बच्चे को दूध नहीं पिलाती, बहुत मॉडलिंग करना होता है उनको, उनका बच्चा भी कमजोर होता है। खैर इससे कोई लेना देना नहीं है अपने को, अभी अपने को स्ट्रक्चर पढ़ना है। तो इसलिए माँ का दूध जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए। तो कैसे निकलता है? जैसे ही बच्चा जो है सकल करना शुरू करेगा तो जो ब्लैकिश पोर्शन होता है यहाँ पर बहुत सारे सेंसिटिव स्ट्रक्चर होते हैं। ये सेंसिटिव स्ट्रक्चर जो होते हैं ये एक्टिव होते हैं और ये सिग्नल लेकर जाते हैं कहाँ पर? ये जाते हैं आपके ब्रेन पर या पिट्यूटरी ग्लैंड पर। पिट्यूटरी ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है ऑक्सीटोसिन, और ऑक्सीटोसिन जो होता है वो यहाँ पर आता है और आपके एम्पुला में जो भी मिल्क भरा हुआ होता है उसको खींच खींच कर दबाव बना बनाकर बाहर निकालता है। समझ आ गई बात? नाउ इसलिए जो बच्चा दूध पीता रहेगा तो माँ का दूध निकलता रहेगा। कई बार ऐसा होता है कि माँ से बच्चा दूर है, ठीक है, पर उसको ऐसा लग रहा है वो कोई काम कर रही है तो उसको लगता है हे भगवान मेरा बच्चा दूर है, तो ऑक्सीटोसिन निकलने लगता है तो मिल्क बाहर आने लगता है। उसको ऐसा लगता है कि मेरा बच्चा रो रहा है तो जो है जो मिल्क होता है वो बाहर आने लगता है। It is due to the oxytocin. Oxytocin जो होता है ये बच्चे को माँ से प्यार जताने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। ऑक्सीटोसिन की वजह से ही मिल्क का सिक्रीशन होता है, ठीक है, मिल्क का इजेक्शन होता है, फॉर्मेशन तो प्रोलैक्टिन की वजह से होता है। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। So I think we are done with the this breast. आइए पढ़ लेते हैं हम लोग इसको, चलिए देखते हैं कहाँ है। चिकी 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 मैमरी ग्लैंड। ओके, नाउ <clears throat> आपका जो मैमरी ग्लैंड होता है वो आपकी छाती से जुड़ा हुआ रहता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। खैर आपको मसल जाने की जरूरत नहीं इसलिए बता नहीं रही हूँ मैं, ठीक है। फंक्शनल मेमोरी ग्लैंड ये वाला हो गया था शायद, है ना। It is a it is a apocrine मतलब स्किन ग्लैंड होती है और it is a modified sweat gland, done है। नाउ देखो ध्यान से, आपकी स्किन में अटैच होता है, ठीक है, ये आपकी ribs muscle, pectoralis major muscle से आपका ब्रेस्ट जुड़ा हुआ रहता है। फैट है, एडिपोज टिश्यूज हैं। आप देखो ध्यान से बेटा, एल्वियोलाई में मिल्क बना, एल्वियोलाई के बाद कहाँ पर आया आपके मेमोरी डक्ट। मेमोरी डक्ट को हम और कह सक-, कह सकते हैं, मेमोरी ट्यूब्यूल भी कह सकते हैं। उसके बाद एम्पुला में आया, फिर लैक्टिफेरस डक्ट में आया, फिर निप्पल से बाहर हो गया। जितना ब्लैकिश पोर्शन होता है, एनसीईआरटी का डायग्राम है ये, जितना ब्लैकिश पोर्शन होता है उसको हम एरियोला कहते हैं, ठीक है।
उसके बाद ध्यान से देखते हैं क्या बोला मैंने, जो ग्लैंड होती है, जो मेमोरी ग्लैंड है, it is the secondary sexual characteristics of female, isn't it? ये फीमेल का सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स है रे मेरे लल्ला, ये याद रखना तुम लोग, भूल ना जाना, साथ निभाना साथिया, ठीक है। सो ये किसके इन्फ्लुएंस में होता है, कैसे ब्रेस्ट डेवलप होते हैं? ईस्ट्रोजन और progesterone and human placental lactogen. HPL जो होता है वो ह्यूमन प्लेसेंटा से निकलता है, तो जब माँ, जब बच्चा पेट में होता है प्लेसेंटा बनता है तो प्लेसेंटा से एक हार्मोन निकलता है जिसको हम एचपीएल कहते हैं, ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन। इससे भी ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होता है, ठीक है, और प्रोजेस्टेरॉन की वजह से भी ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होता है। एक्चुअली प्रोजेस्टेरॉन तो प्रेगनेंसी मेंटेनिंग हार्मोन ही है, तो प्रेगनेंसी होगी तो ब्रेस्ट तो डेवलप हो गई। तो ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन और ह्यूमन प्लेसेंटल लैक्टोजन, ठीक है। उसके बाद लोकेशन देखते हैं, ये कहाँ प्रेजेंट होता है? Pectoralis major muscle in front wall of thorax. Thorax में पेक्टोरलिस जो मसल होती है छाती की, उससे जुड़ा हुआ होता है। मेल्स में ये नहीं पाए जाते, ये अंडर डेवलप रहते हैं आपके प्यूबर्टी तक, ठीक है। स्ट्रक्चर सबका वही है। प्यूबर्टी में ये डेवलप होना शुरू होते हैं, इनका साइज इंक्रीज होना शुरू करता है under the influence of two hormones, oestrogen and progesterone. देखो बेटा, तो मैडम वो एचपीएल वाला किधर गया अभी आप बता रही थी? बेटा मेरे बच्चों, मेमोरी ग्लैंड में मिल्क का फॉर्मेशन करने में एचपीएल का बहुत बड़ा रोल होता है, पर प्लेसेंटा निकालता है ना वो। अब प्यूबर्टी में थोड़ी प्लेसेंटा है, हैं कोई लड़की जवान हुई तो थोड़ी उसके में प्लेसेंटा है, प्लेसेंटा तो प्रेग्नेंट वुमेन में होता है, ठीक है। It has a projection called as nipple surrounded by the highly pigmented area called as areola, ठीक है। चलो मुझे कहीं डायग्राम की जरूरत होगी तो बताऊंगी। On the surface of area areola बहुत सारी सीबेशियस ग्लैंड पाई जाती हैं। क्यों पाई जाती हैं? टू नरिश द निप्पल, ताकि उस पर कोई क्रैक ना हो। Internally breast consist of a glandular tissue forming the mammary gland, fibrous tissue, fatty adipose tissue, मतलब अंदर बहुत सारे एडिपोज टिश्यू और फाइब्रस टिश्यू होते हैं जो उनको शेप देते हैं। ग्लैंडुलर टिश्यू, ठीक है, ग्लैंडुलर टिश्यू, फाइब्रस टिश्यू और एडिपोज टिश्यू, ठीक है। ग्लैंडुलर टिश्यू में क्या होते हैं? 50 टू 20 लोब्स होते हैं, ठीक है। लोब्यूल के अंदर क्या पाए जाते हैं? एल्वियोलाइस पाए जाते हैं, ठीक है, जिसके एल्वियोलाई के लूमेन पे क्या सिक्रीट होता है बेटा? आपका मिल्क सिक्रीट होता है। जब मिल्क प्रोड्यूस हो जाता है तो ये कहाँ जाता है? आपके एल्वियोलाई से कहाँ जाता है? मेमोरी ट्यूब्यूल में, या इसको हम मेमोरी डक्ट भी कहते हैं। और फिर उसके बाद मेमोरी ट्यूब्यूल और मेमोरी डक्ट एक ही कंसिडर कर लिया है, पर ठीक है, एक ही कंसिडर करो, तुम्हें इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ठीक है। मेमोरी ट्यूब्यूल से mammary duct near the nipple, ठीक है। उसके बाद ये कहाँ जाता है? एम्पुला में जाता है। हमने दोनों को एक ही कंसिडर किया, कर लिया, पर आपको टेंशन नहीं लेना है क्योंकि एक को नहीं बताया उसने, ठीक है। उसके बाद ये लेक्टिफेरस डक्ट में जाता है और लेक्टिफेरस डक्ट से फिर ये बाहर की ओर निकल जाता है। तो आप देखो क्या क्या है, mammary alveoli, mammary tubule, mammary tubule को मेमोरी डक्ट, हम दोनों को एक ही साथ में याद कर लेंगे तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। हम लोगों ने जो जिंगल बनाई है उसको हम एक ही साथ भी याद कर लें तो भी कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। तो एल, एलू, आलू वालिया टब में, टब में मतलब, टब में मतलब कैसे याद रखोगे? टब में मतलब आपका ट्यूब्यूल और आपका डक्ट दोनों याद रख लेना, ठीक है यार, ठीक है। ट्यूब्यूल में पहले याद रख लेना डक्ट, उसके बाद याद रख लेना ट्यूब्यूल, ठीक है। चलो उसके बाद पहले ट्यूब्यूल, फिर डक्ट, फिर एम्पुला, फिर लैक्टिफेरस डक्ट। डन हो गई इतनी बात। फाइब्रस टिश्यू में क्या पाए जाते हैं? फाइब्रस टिश्यू जो होते हैं वो सारे एल्वियोलाई को सपोर्ट देने का काम करते हैं। एडिपोज टिश्यू जो होते हैं उसको शेप देने का काम करते हैं। What is the function of mammary gland? Function, mammary gland का फंक्शन क्या होता है? मेमोरी ग्लैंड का फंक्शन होता है ejection and formation of milk, ठीक है। इस फंक्शन को हम कहते हैं लैक्टेशन। मिल्क प्रोड्यूस होता है प्रोलैक्टिन से जो एंटीरियर पिट्यूटरी से निकाला जाता है, और इजेक्शन ऑफ मिल्क होता है ऑक्सीटोसिन की वजह से। डन हो गई बात। मिल्क का कॉम्पोजिशन, ठीक है, मिल्क का कॉम्पोजिशन देखो जो मैंने आपको बता दिया इसमें का सीक्वेंस छूट भी जाएगा तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप इसको वैसे ऐसा करना, ट्यूब्यूल को इधर कर देना, डक्ट को इधर कर देना, खत्म, बन गया। ये आपको सीक्वेंस यही याद रखना है, ठीक है ना। मिल्क का कॉम्पोजिशन क्या है? मिल्क में बहुत सारी चीजें होती हैं यार, प्रोटीन होता है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं, फैट होता है, शुगर होती है, मिनरल सॉल्ट्स होते हैं, दूध के प्रोटीन को हम केसिन कहते हैं, लैक्टोज उनकी शुगर होती है, और एक से जो, जो दूध पिलाने वाली माँ होती है वो एक से दो लीटर तक का मिल्क एक दिन में सिक्रीट कर सकती है, ठीक है। This is the diagram of NCERT. NCERT के डायग्राम के अकॉर्डिंग देख लेते हैं, आइए क्या कैसे कैसे कहानी है। सबसे पहले सीक्वेंस में क्या आएगा मेरे बच्चे लोग, बोलो जल्दी से। सबसे पहले आएगा एल्वियोलाई। एल्वियोलाई के बाद कहाँ जाएगा बोलो? एल्वियोलाई के बाद जाएगा मेमोरी डक्ट में, फिर जाएगा एम्पुला में, फिर जाएगा लैक्टिफेरस डक्ट में। तो सही है ना। आलू वालिया, ठीक है, आलू वालिया दस आम लाते दिखे, बस सही है। आलू वालिया दस आम लाते दिखे, याद रखना बस आपके एनसीईआरटी का डायग्राम कंप्लीट। आलू वालिया मतलब एल्वियोलस, दस मतलब डक्ट, मेमोरी डक्ट, आम मतलब एम्पुला, लाते दिखे मतलब लैक्टिफेरस डक्ट, उसके बाद निप्पल बाहर हो गया, खत्म। आपका एनसीईआरटी का डायग्राम भी क्लियर कर दिया मैंने। आइए एनसीईआरटी पढ़ के खत्म करें इस टॉपिक को। A functional mammary gland is the characteristic feature of the female male female body part, ठीक है। मेमोरी ग्लैंड कहाँ पे प्रेजेंट पेयर्ड होती हैं, इन्हें हम ब्रेस्ट भी कहते हैं। इनके अंदर बहुत सारे टिश्यूज होते हैं, ग्लैंडुलर होते हैं, फाइब्रस होते हैं, एडिपोज होते हैं। ग्लैंडुलर सिक्रीट करते हैं क्या? मिल्क। फाइब्रस क्या करते हैं? सपोर्ट। किसको? एल्वियोलस, एल्वियोलाइज को, लोब्यूल्स को। एडिपोज क्या करते हैं? शेप देते हैं, ठीक है। उसके बाद 15 टू 20 मेमोरी लोब होते हैं और इनके ऊपर क्लस्टर ऑफ सेल्स होते हैं जिनको कहते हैं एल्वियोलाई। एल्वियोलाई सिक्रीट करते हैं milk into the lumen of alveoli, और फिर ये कहाँ ओपन होते हैं? ट्यूब्यूल्स में ओपन होते हैं। ट्यूब्यूल्स जो होती है ये डक्ट में ओपन होती है। डक्ट कहाँ ओपन होती है बच्चों? एम्पुला में। और एम्पुला कहाँ ओपन होता है? लैक्टिफेरस डक्ट में। समझ में आ गई बात? एनसीईआरटी में ट्यूब्यूल को मेंशन नहीं दिया है पर डिटेल में मेंशन दिया हुआ है। समझ में आई बात? तो पहले याद करो, सीक्वेंस याद रखो। कैसे कैसे याद किया, कैसे कैसे याद किया? एल्वियोलाई, एल्वियोलाई से ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल से डक्ट, डक्ट से एम्पुला, एम्पुला से एम्पुला से लैक्टिफेरस डक्ट, ठीक है। फिर से याद करें, फिर से याद करें एल्वियोलाई, ठीक है, बाहर में जाने दो, ठीक है। आप एल्वियोलाई आलू वाली दस आम लाते दिखे, ये याद कर लो। अगर नहीं याद होता तो मैं याद करा रही हूँ ना यार। कैसे याद करोगे? एल्वियोलाई, एल्वियोलाई से ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल से डक्ट, डक्ट से एम्पुला, एम्पुला से लैक्टिफेरस डक्ट। खत्म हो गई बात। डक्ट कौन सी है? मेमोरी डक्ट है। डन, समझ आ गई बात। I hope this is it, ठीक है। So we have completed the breast, ठीक है। ह्यूमन फीमेल का सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स का एक ग्लैंड हमने पढ़ा, हमने उसका स्ट्रक्चर पढ़ा, हमने सीक्वेंस पढ़ा। इंपॉर्टेंट है सीक्वेंस, आपके एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो याद रखना कि सबसे पहले मिल्क फॉर्मेशन होता है एल्वियोलाई में, फिर वो आता है मेमोरी ट्यूब्यूल में, फिर आता है कहाँ? एम्पुला, फिर आता है मेमोरी डक्ट में, डक्ट के बाद एम्पुला में, एम्पुला के बाद लैक्टिफेरस डक्ट में, फिर निप्पल से बाहर, ठीक है। ये सीक्वेंस है, यू हैव टू रिमेंबर। आपको हार्मोन्स के बारे में पता होना चाहिए। आपको मैंने स्ट्रक्चर सारे कहानी समझा दी, आप एक एक लाइन, एक एक शब्द, एक एक अक्षर रट लो, ठीक है। आपके डायग्राम में ट्यूब्यूल का डिस्क्रिप्शन नहीं दिया एनसीईआरटी में, पर थ्योरी में दिया है, तो आपको वो इन्वॉल्व करना पड़ेगा। So this is all about the mammary gland. I hope you learn and enjoy the session मेरे प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगी स्पर्म एंड स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊ और ऊजेनेसिस, मतलब ओवा का फॉर्मेशन एंड स्पर्म का फॉर्मेशन। फिर हम लोग धीरे धीरे बढ़ेंगे मेंस्ट्रुअल साइकिल में, then will move to the embryology. I hope कि जो कहानी मैंने आज आपको समझ में समझाई वो आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आई। See you in the next class. तब तक मेरे साथ पढ़ते रहिए, मेरे लेक्चर को धांसू तरीके से देखते रहिए। थैंक यू सो मच बच्चों, एंड बाय बाय।